Hey guys, welcome back to my channel the great Indian Rasoi. आज हम बनाएंगे कॉर्न के पकोड़े। तो इंग्रेडिएंट्स में हमने लिया है दो कप कॉर्न, दो लंबे कटे हुए प्याज, बारीक कटा हुआ धनिया, आधा कप बेसन, एक इंच अदरक का टुकड़ा, लहसुन की कलियाँ, चार हरी मिर्चों को बारीक काट लिया है, हल्दी पाउडर, एक टेबलस्पून धनिया पाउडर और एक चुटकी बेकिंग सोडा, दो टेबलस्पून चावल का आटा, दो टेबलस्पून पानी। तो सबसे पहले हम मिक्सी जार में डालेंगे कॉर्न, अदरक, लहसुन और मिर्च। आपको इसे दो बैच में बनाना है और इसको आपको दरदरा पीसना है। अगर आप एक साथ इसे पीसोगे तो फिर सारी चीज़ों के बड़े-बड़े टुकड़े रह गए। तो दो बैच में बनाइए और इसे फाइन पेस्ट नहीं बनाना है आपको, दरदरा आपको इसे पीसना है। तो आप देख सकते हो मैंने इसको एकदम दरदरा पीस लिया है, कुछ ऐसा दिखता है पीसने के बाद। और इसमें कोई पानी हमने डाला नहीं है पीसते वक्त। इसमें डाल देंगे लंबा कटा हुआ प्याज, थोड़ा सा धनिया और इसे मिलाएंगे। उसके बाद हम इसमें डाल देंगे बेसन, धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर और उसे भी हम मिलाएंगे। तो जो कॉर्न मैंने लिया है वो फ्रोज़न कॉर्न था, तो उसको बाहर निकाला, थोड़ा सा पानी में रख दिया था पाँच मिनट और फिर इसे मैंने यूज़ किया है। और मिक्सी में कोई पानी नहीं डाला है इसको दरदरा पीसते वक्त। अब मैंने बचा हुआ इसमें बेसन डाल दिया है और इसे भी हम मिलाएंगे। तो टोटल इसमें जो बेसन लगा है वो आधा कप है और कॉर्न दो कप, जो भी मैं आपको बता रही हूँ मेजरिंग कप के हिसाब से बता रही हूँ। फिर इसमें डाल देंगे हम नमक स्वाद अनुसार। आप इसमें अगर पालक डालना चाहते हो तो डाल सकते हो, प्याज की क्वांटिटी बढ़ानी है तो बढ़ा सकते हो, धनिया आपको ज़्यादा डालना है तो आप डाल सकते हो, चल जाएगा, कोई बात नहीं। और नमक को हमने अच्छे से मिला लिया है। अब हम इसमें बचा हुआ धनिया डाल देंगे। पालक का इसमें काफ़ी अच्छा टेस्ट आएगा, पालक होगा तो ज़रूर डालें, लंबा लंबा काट के इसमें डाल देना पालक, पेस्ट बनाने की ज़रूरत नहीं। तो अब हम इसमें डालेंगे लाल मिर्च पाउडर, क्योंकि मुझे लग रहा था ये थोड़ा सा कम तीखा है। आप टेस्ट करके देखिए, अगर आपको तीखा बराबर है तो फिर आप लाल मिर्च पाउडर ना डालें, मुझे कम लग रहा था इसलिए मैंने डाल दिया। अब हम इसमें डाल लेंगे एक चुटकी बेकिंग सोडा। इसको मैं वन एट टीस्पून भी नहीं कहूँगी, वन फोर टीस्पून भी नहीं कहूँगी, ज़्यादा इसमें सोडा नहीं होना चाहिए क्योंकि इस, हम इसको ऑलरेडी मिला रहे हैं और ज़्यादा सोडा हो गया तो फिर ये पकेगा नहीं अच्छे से। सोडे से होता क्या है, हमारे जो pakora है उसमें थोड़ा सा राइज आता है और crispy भी ये बनता है। सोडा अगर आप नहीं डालोगे ना तो बहुत बार आप देखते हो pakora बहुत डेंस बनता है, तो pakora अगर डेंस बन गया तो वो गले में अटकता है, ड्राई ड्राई सा लगता है। तो मिस मत करना बेकिंग सोडा, एक चुटकी डालना है। फिर उसमें डाल देंगे पानी और दो टेबलस्पून चावल का आटा। चावल के आटे से ये pakora एकदम crispy बनेगा। एक चीज़ मैं आपको कहना चाहती हूँ, अगर आप इसमें फ्रेश कॉर्न डाल रहे हो जो फ्रोज़न नहीं है तो इसमें शायद पानी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी कि फ्रेश कॉर्न ऑलरेडी थोड़ा थोड़ा जूसी होता है, उसमें थोड़ा सा पानी होता है। बट ये फ्रोज़न कॉर्न था तो इसलिए मुझे इसमें पानी डालना पड़ा है। तो फ्रेश कॉर्न अगर आप लेंगे तो उसमें पानी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो अगर आप फ्रोज़न ले रहे हो तो पानी डालना पड़ेगा दो तीन टेबल स्पून इसमें। तो पाँच मिनट साइड में रखने के बाद आप देख सकते हो हमारा मिक्सचर तैयार है। तो अब हम एक कढ़ाई लेंगे, उसमें डाल देंगे तेल, उसको अच्छे से कर लेंगे गरम और उसके बाद एकदम लो फ्लेम पे हम इस पर पकौड़े डालेंगे। ज़्यादा बड़े बड़े पकौड़े आपको नहीं डालना है, कम crispy बनेंगे फिर और अंदर से भी पकने में इसे टाइम लगेगा। हाई फ्लेम पे आपको इसे पकाना नहीं है, ये पूरी तरीके से जल जाएँगे, अंदर से कच्चे रहेंगे। तो जो भी कर रहे हो आप लो फ्लेम पे पकाइए, एकदम लोवेस्ट फ्लेम पे। और इसको आपको बीच में चम्मच से पलटते रहना पड़ेगा, जिससे ये दोनों साइड से पकेंगे, एक साइड से जलेंगे नहीं। तो वो बारिश का मौसम ही क्या जिसमें पकौड़े ना हो। हम हर बार बेसन के पकौड़े, मूंग के पकौड़े, पालक के पकौड़े बनाते रहते हैं, बट इस बार मैंने एक नई रेसिपी आपके साथ शेयर की है, कॉर्न के पकौड़े काफ़ी tasty बनते हैं, कुछ अलग नया आप टेस्ट करोगे। ज़रूर ये रेसिपी एक बार बना के देखिए, बहुत जल्दी बन जाती है, ज़्यादा तामझाम आपको करना नहीं पड़ता है और बहुत tasty बनती है। तो ज़रूर एक बार बनाएं, कमेंट सेक्शन में मुझे बताएं। तो अभी तीन चार मिनट में ये मेरा ये तल के हो गया है। अब हम इस पर डालेंगे चाट मसाला, इसको कोट करेंगे चाट मसाले के साथ। आप सुन सकते हो ये कितने ज़्यादा क्रंची बने हैं और अंदर से एकदम अच्छे से पके हैं, बिल्कुल डेंस नहीं है हमारे पकौड़े, एकदम tasty बने हैं, बहुत क्रंची है। चाट मसाला आप बिल्कुल स्किप मत कीजिए, चाट मसाले से इसमें अलग ही टेस्ट आता है, एकदम चटपटे और tasty बनते हैं हमारे पकौड़े। तो अब हमारे पकौड़े तैयार है, गरम गरम खाइए। मैंने इसे सर्व किया है टोमेटो केचप के साथ, ये पुदीने की चटनी के साथ काफ़ी tasty लगते हैं, तो उसके साथ भी आप सर्व कर सकते हो। तो इस बारिश के मौसम में ज़रूर एक बार बना के देखिए कॉर्न के पकौड़े, बहुत अच्छे लगेंगे आपको। रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बहुत सारे लोगों को लगता है कि यूट्यूब को सब्सक्राइब करने के लिए पैसे देने पड़ते हैं, बट वैसा नहीं है। यूट्यूब का सब्सक्रिप्शन फ्री होता है, तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना और रेसिपी ट्राई करना। Thanks for watching.